Hello friends, good morning, मिरा नामे किशोर सहा, आज आपके समने topic लाया हूँ, You cannot be a good manager, येस, you cannot be a good manager, अगर आपके पास ये basic चार पॉइंट्स नहीं हैं, First, if you are not good on confrontation, Second, if you are not a time management person, Third, if you are not a smart worker, Fourth, if you are not able to take, I take charge concept, ये चारो को मैं थोड़े थोड़ा चीज में सब्जा दूँगा, If you are not good on confrontation, मतलब क्या होता है, कि जैसा आप अपने colleagues ये अपने subordinate के साथ काम कर रहे हो, और उसके साथ आप proper तालमिल नहीं बिटा सकते हो, So sorry, you cannot be a good manager, अगर आप जरुद के टाइम पे चेर के नीचे घुशते हो, बैक सीट लेते हो, आप कोई काम colleagues ये सबोर्डिनेट को support करने के लिए नहीं कर रहे हो, तो प्रॉब्लम आ सकता है, तीसरा, आप राइट जॉब, रॉंग पर्सन को अलोकेट करते हो, तभी प्रॉब्लम आएगा, ये हो गया, इस आप गुड़ ऑन कन्फोर्टिशन, बात रहा अभी टाइम मैनेजमेंट हैगा, टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपोर्टन चीज़े हमारी इंडिस्ट्रीज में, टाइम मैनेजमेंट में क्या होता है, कि जब हम कोई काम करते हैं, तो हम उन लोग को टाइम एलोकेट किया जाता है, अपने आप में, कि मैं इतना टाइम खतम करूँगा, खुद और टीम को लेके मैं खतम करूँगा, तो वो मेरे टार्गेट है, बोस तरह मैनेजमेंट कैस होता है, तो आप को असे करूँगा, अभी खतम करूँगा, तो भॉस फिर काम देंगे, फिर खतम करूँगा तो फिर बहुँट देंगा, तो आप को कोई हायर करता है, तो बस एक चीज़ के लिए की राइट टाइंप पे, घड़ चीज़ खतम करो, बच्पन में हम सब पड़े है और स्टीच इन टाइब सेव्ज नाइन तीसरा, if you are not a good smart worker, smart worker क्या होता है कि हम fast smartly काम कर ले मैं आपको बता जू smart worker वो होता है जो अपने लाइब में hard work किया होगा क्योंकि उसको पता होता है कि smart work क्या है अगर आपने लाइब में hard work नहीं किया होगा तो आपको smart worker का concept नहीं समझेगा तो इसलिए आप हर चीज में hard work किजिए कोई चीज में shortcut मत किजिए shortcut करोगे तो आगे जाके आप smart worker नहीं बन पाओगे लास्ट आइटेक चार्ज आइटेक चार्ज क्या concept है आइटेक चार्ज है कि जब आप कोई company में काम करते हो हर टेबल का अपने एक मतलब होता है वो टेबल अपने आपको समझ में में क्या बताना चाहता हूँ और एक चीज है इक लाइक दिस प्लीज शेर एंड सब्सक्राइब थैंक यू वेरी मुच